मेरा मानना है कि मतवाय और नामसुद्रव समाज 19 में जितना भारती जनता पाटी से जुड़ा था उससे अधीक 20 में जुड़ा रहेगा क्योंकि हमने 18 में वादा किया था कि हम Citizenship Amendment Act लेकर आएंगे जिससे 70 साल से वो लोग जो एक प्रकार से निगलेक्टेड जीवन जी रहे हैं उनको अपने अधिकार प्राप्त नहीं होता उनको सन्मान प्राप्त नहीं होता वो सन्मान दिलाने का हम प्रयास करेंगे ऐसा हमने कहा था मगर हम चुनाव जीत गए जीतने के बाद 70 साल से कॉंग्रेस पार्टी का वादा होने के बावजूद जो काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया, वो हमने 17 में में समाप्ट कर दिया और सिटिजन्सिप एमेंटमेंट एक पारलामेंट के दोनों सदन में प्रारीत होकर आज उनके लिए कर दाए अब मैं मानता हूं कि इस सबसे बड़ी समस्या मतवा समाज की नामशुद्र समाज की सारे सरना थी भाहियों की थी कि उनको सन्मान नहीं मिलता था जो उसका उनका अधिकार है उनका अधिकार है आजादी के वक्त सारे नेताओं ने इ कर दो कि यहां कि परहां की यहां की.